नमस्कार दोस्तों मैं नमन जांगे टिप टॉक्स में आपका स्वागत है आज हम टिस्कस करेंगे नेशनल पेमेंट्स कॉर्परेशन ओफ इंडिया यानि की एन पी सी आई एन पी सी आई से रिलेटेड बहुत सारे कॉशन बनते हैं एक्जाम्स में पूछे जा रहे हैं आजकल और एन पी सी आई हलाकि थोड़ा सा बड़ा टोपिक है क्योंकि इसके जो प्रोडेक्ट से बहुत सारे हैं जैसे कि आप जानते हैं यूपी आई भारत बिल पेमेंट सिस चेक्ट रनकंशन सिस्टम तो इसलिए मेरे लिए पॉसिबल नहीं था कि NPCI को मैं आपके साथ एक ही वीडियो में डिसक्स कर पाऊं इसलिए मैं इसको पार्ट वाइस डिसक्स करूंगा आपके साथ ताकि अच्छे से एक्स्प्लेइन कर पाऊं और आप अच्छे से समझ भी इसके बारे में डिसक्स करेंगे और इसके डिफ्रेंट प्रोडेक्ट के बारे में हाला कि आज हम ओवर्व्यू लेंगे इसके प्रोडेक्ट का और बाद में फदर वीडियो में हम इसके प्रोडेक्स को डिसक्स करेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले समझ कि NPCI है क्या देखिए अगर मैं आपको एक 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 जामपल से समझाओं तो जैसे हमारा RBI है RBI is the head of all banks and हम उसे countries bank भी बोलते हैं तो RBI किस चीज़ को control करता है RBI control करता है currency को तो ठीक वैसे ही NPCI control करता है digital transaction cashless transaction को जैसे आपको पता है कि RBI head of the bank है और RBI के rules और regulation के under सभी bank काम करते हैं ठीक उसी तरह NPCI भी RBI के regulation के under काम करता है यानि कि जितने भी detail payment system है वो सभी NPCI के under है वो NPCI के control में है NPCI के under guidance है Okay, so digital transaction बोल सकते है cashless transaction बोल सकते है तो उन सभी को कौन handle करता है NPCI handle करता है और मैं बोल सकता हूं कि जैसे इंडिया में बहुत सारे payment system है तो वो मुश्किल हो जाता है कि उनको आपस में connect करना तो उसको मजबूती देने के लिए और उसको integrate करने के लिए उन multiple system को integrate करने के लिए जिस organization की और हम बोल सकते हैं कि एक body की जरूरत थी वो है NPCI So NPCI is the umbrella organization for all retail payment system in India Umbrella organization क्यों बोला गया है क्योंकि जैसे कि मैं आपको बता ही चुका हूं जितने भी retail payment system है चाहे वो digital transaction के रूप में हो या कोई app बनानी हो जैसे Bheem app है UPI है तो ऐसे जो काम है उनको कोन handle करती है उनको handle करती है NPCI That's why it is called an umbrella organization for all retail payment system in India तो इसका क्या aim है So it's aim to allow all Indian citizens to have unrestricted access to e-payment services यानि कि जो भारतिय नागरिक है वो e-payment service को access कर पाए बिना किसी रुकावट के तो यह aim है NPCI का तो चलिए आगे discuss कर लेते हैं देखिए NPCI was founded in 2008 Okay इसे 2008 में found किया गया था and certificate of commencement of business issued in April 2009 यानि कि certificate दिया गया commencement बतलब शुरू करने के लिए of business was issued in April 2009 and it was registered under Section 8 of Companies Act 2013 तो जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था जैसे हमने शुरू में डिस्कस किया कि यह किस के regulation के अंडर चलती है तो RBI के regulation के अंडर चलती है So it was formulated under the guidance of RBI यानि कि Reserve Bank of India के guidance के under इसे formulated किया गया था Indian Bank Association और Indian Bank Association के under मतलब जितने भी banks है Indian Bank Association में Reserve Bank of India यानि कि उन सभी के guidance और उन सभी के regulation के under काम करती है NPCI ओके और इसका headquarter है Mumbai महराष्टर में तो चलिए discuss करते हैं कि Board of Directors कौन-कौन है NPCI में देखिए NPCI के Board of Directors में शामिल है Mr. बिश्रु मोहन महापात्रा जो की Non-Executive Chairman है Mr. दिलिप असबे जो की Managing Director है Current Managing Director & CEO है और अगर मैं बात करूँ Former CEO की तो वो कौन थे? So former was AP होता जो की August 10, 2017 को Retire हो चुके हैं उनके बाद Mr. दिलिप असबे आए हैं जो की अभी Present CEO & Managing Director है NPCI के और इसके Board of Directors में शामिल है RBI के Nominee, Nominee from the 10 Promoter Banks देखिए 10 Promoter Bank है यानि की 10 Bank है जो पर्मोट करते है NPCI को तो वो कौन-कौन से Bank है State Bank of India, Punjab National Bank, Canra Bank, Union Bank of India, Bank of India, ICICI, HDFC, City Bank & HSBC तो जो ये 10 Promoter Bank है उनके Nominee जो है वो भी Board of Directors में शामिल है और इनके साथ साथ Independent Directors हैं जो की चार है जो है Ms. Rama Bijapurkar, Mr. Sachis Pradhan, Prof. G. Shukuma & Dr. San Tanu Paul तो ये हैं Board of Directors NPCI के और फदर जो आपको डिटेल्स तेहिए अबावट 10 Promoter Bank nominees तो मैं आपको लिंक प्रोवाइड कर दूँगा नेचे तो आप उसमें फोटो उनकी फोटो के साथ नाम आ रहे हैं तो वहां आप देख सकेंगे एक्सेस कर पाएंगे Board of Directors को तो चलिए बात कर लेते हैं NPCI के कुछ प्रोडेक्ट के बारे में और ये जो प्रोडेक्ट है हम फदर वीडियों में डिसकस करेंगे ये पूसिबल नहीं था कि मैं आपको डिटेल जो इनफोरमेशन है इन सभी प्रोडेक्ट के बारे में दे पाऊंग इसलिए आज हम सिर्फ इनको देखेंगे कि कौन-कौन से प्रोडेक्ट से तो अगली वीडियो में हम डिसकस करेंगे इन सभी प्रोडेक्ट को ओके सीर्ल वाइज हम डिसकस कर देंगे तो देखिए भारत क्यू आर वन ओफ दी प्रोडेक्ट ओफ एन पी सी आई यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस जिसे आप यूपी आई के नाम से जानते हैं भी मैप ओलसो डवलट पाई एन पी सी आई इन अचानल ओटोमेटेड क्लियरिंग हाउस जिसे हम नाम से जानते हैं इमीडियेट पेमेंट सिस्टम इमीडियेट पेमेंट सर्विसेज आई एम पी एस रुपे जो कार स्कीम के अंडर आता है भारत बिल पेमेंट सिस्टम भारत बिल पेमेंट सिस्टम अधार पेमेंट National Financial switch 099-08-99 hash and the check truncation system और अगे प्रोडेक्स ने तो है कि अगे की है और आपकी तो अगर आपको Qnps प्रोडेक्स के बारे में pela LB गत्या के आप के इसके इसरी लिंगे में ऐक भ्रीडियों दीछी तो आप जाया बरेख सकते हैं मैं आपको लिंक प्रोवाइड कर दूँआ तो इत वोज ए ब्रीफ एक्स्प्लिनेशन तो एंपीसी आइ तो हम इसके बारे में आगे फर्दर डिसस करेंगे और इसके प्रोडेक्स को डिसस करेंगे कि एंपीसी आइन क्या डवलप किया है तो इत वोज ओल अबाउट एंपीसी आइ तोड़े आगे हम पार्ट 2 में डिसस करेंगे इसके प्रोडेक्स तो थैंक्स फोर वचिंग दी चैनल डून फोर्गेट तो सब्स्क्राइब दी चैनल जैहिंद